नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको ascodex dx syrup के बारे में जानकारी देंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे कि इस सिरप का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको ascodex dx syrup के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, ascodex dx syrup इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो पैंसठ रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और फ्रेंड्स ये सौ एम एल की पैकिंग में आता है। फ्रेंड्स, इसको ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा बनाया जाता है जो कि बहुत ही मशहूर कंपनी है। ये सिरप आपको हर एक मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें dextromethorphan hydrobromide, ammonium chloride और bromhexine hydrochloride होता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतरीन सिरप है सूखी खांसी के लिए। अगर गले में खराश हो गई हो या किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, सूजन हो गया हो या दर्द हो रहा हो गले में, सूखी खांसी आ रही हो, तो इन सबको ठीक करने के लिए ये बहुत ही बेहतरीन सिरप है। खांसी के अलावा अगर कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम भी है, सर्दी जुकाम, तो इन सबको भी ठीक करने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बेहतरीन सिरप है। और आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं ascodex dx syrup के डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति को इस सिरप का इस्तेमाल पाँच एम एल से दस एम एल तक दिन में दो से तीन बार किया जाता है। फ्रेंड्स, इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें और डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले लें, तभी इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि फ्रेंड्स डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। तो जैसा आपको डॉक्टर कहें उस हिसाब से इसका इस्तेमाल करें। और आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस सिरप के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि आलस आना, नींद आना और उल्टी दस्त या जी मचलाना। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम भी हो सकते हैं, जैसे कि त्वचा में खुजली होना, लाल दाने निकलना, लाल चकत्ते होना। तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं। प्रेग्नेंट वोमेन्स और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को इस सिरप का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करना चाहिए। तो और फ्रेंड्स, इस सिरप को अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस सिरप को लेने के बाद वाहन आदि नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इस सिरप का इस्तेमाल करने के बाद आलस और नींद आती है, तो वाहन का इस्तेमाल न करें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी ascodex dx syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।